है ऒगे आजिए वीडियो में ऊभत्वाटाओंगा व्हशंच कि क्या है होता है जो की बाइक का पाओर बोलता है ॐ शीक क्या होता है अपने सेथैंज गोब एकटो फची सीजी 150 चीजी 220ग Яद में अलॉत में 2011 प्रॉम से सब बार्योट इंद्स पर मिंट्थ इनों का पिस्टन का इसमें क्रांग जाता है तो कितना है एक मिनिट में कितनी बार वह रहा है ओसे काई पार पर आक किकर आपके बाईक मेशन होटा है तो आपका बाइक कर तन चाहिए इसमें अब कर रहा है तो यह होते हैं अब आपका RPM से बहुत कुछ पतला लगा जा सकता है जो कि लोग me करता है इनजिन को उसके बारे में आऊंगा बसे तो आसे करता है आप्सकी आपको समाझ में आगा ला रहा है होने चिसी आप ऐमान के चलिए अले पर फॉरली इन टूब स्क्वाइर ची ऑफर को फोर्मूला है इंट्सच फोर डीज diagram इन्टू स्ट्रोक जो आएक का स्ट्रोक होता है अब यह बोर को प्रोक आपको मिलेगा का बैसिकल आपको यूजर मनी में मिलता है मैंने जो प्लाटियना वांटन पर्चेस किया है उसका बोर है 50 mm स्ट्रोक है 58.8 mm तो इससे मुझे पता लगा इसका बैसिकली लिखा 110 cc के इंजिन पर इसके आम क्यल्कुलेट करके पता लगा जा सकता है पाइब फॉर पाइब फॉर पाइब पाइब का सबको वहलू बाता है 22 बाइब सेवन दाइस 3.14 डिवाइड बाइस 4 इन्टू आपक आपका बाइक में ऐसे जाएगा इसे मिल जाएगा बोर स्कॉर इन्टू स्ट्रोक वह कर दीजे मेरे बाइक में आ रहा है 115.45 cc का तो लाइक 1110 से बोलते हैं बड़ है यह धिले 115 का इंजिए की केस में बहुत थारे चीज है क्योंकि अगर आपका बाइक कभी भी खराब हो गया होगा आपको आपको लाइक इंजिन का काम हो रहा है तो मेकानिक क्या करता है निया बोर के डल बात है और जो मेकानिक ज्यादा प्रिफार करता है वह आपका पिस् आपको मेजर करना पड़ेगा आपका स्टॉक कंपनी में लिखा रहेता है अगर आप इंजिन बोरिंग के बाद जो पिश्टन डलवा जाएंगे तो आपका सीसी जो है डिफिनल्टी इंक्रीज उसका बोर्क जो है जो इंजिन का साइज होता है जो थोड़ा सा बड़ा डाल बोरींग करने के बाद और बोरींग करने के पृट Dasuk ॱअर अर्माइलिग ने वन तोड़ा सा कम हो यह बता देया में धृत की आप ज्तना ज्यादाशीन होग है ुटना ही इस्यां कपर्सश की नहीं कोता हैtit बहुत शचता है मौन ओम्सित पोड़ींडो सब्स्स सब्सक्राइब करता है तो भी जो होता है वह कॉंप्रेशन देशियों के उपर डिबन करते हैं इसको बाद में आँगा अभी इमान के जलिए जितना ज्यादा सीसी होगा वह उतना करें अगर आप सो सीशी का कोई फरिट है उसका मालेज जो होगा 125 का जो सीसी का बाइक है है होन्डा साइन स्पी 125 सीशी है उसका मालेज डिफेनली 100 की का इंजिन से से कम होगा कि क्या होता है जहां में फ्यूइल जलता है लेक एक एक सिसी का लाएक यह वाला है 125 थोड़ा सा बड़ा होगा तो फूल उस्तुना जाधा जाएगा और आपका माइलेज इतना ड्रॉप होगा इसलों से पावर ज्याधा मिलता है तो सिसी का यह और सिसी का फुल फूम है क्यूबिक क्यवासिटी और कॉन-कॉन बोलते क् सब्सक्राइब क्यूबिक सेंटीमेटर प्रेफर करना ज्याधा मतलब एक्जाम में आप क्यूब एक सेंटीमेटर ही लिखना पड़ेगा अब बात करते हैं भी और टॉर्क वाट इस बीश्पेंट अब विल टॉर्क जानने के लिए आपको सिंपल एक फॉर्मूला है किसी ने क्याना मतलब इसको जो इसको मोड रहे हैं तो मोडने के लिए करना पाद रहा है और वोक करें पहले ऐसे था तो यह से यहां तक यह जो पादगा थे इतना डिस्टेंश और इसम्रक आप प्रस लगा है वह उसका के लिए टॉwn पर और अबर लेका और करेंगी उसका इतना बाइक का ज्यादा टॉर्क होगा वह उसका पिक अप्ट ज्यादा होगा उतना अच्छा पीक अपने एक बंद बिठाया इपने बाइक में आप खिंच रहे बाइक को इसी पुल कर रहा है तो वह होता है आप टॉर्क को मनिए पुलिंग पावर जिनने बाइक का पिक अपने बाइक का पुलिंग पावर ज्यादा होगा इसलिए अपने लागेज फिटिंग कर दाते हैं आप भी बैठ जाओ और चार बंदों को भी बिठाओ बड़ उसका कोई फर्क नहीं पड़ेग आपके बाइक में अगर आपके में जाता है नियुक्छा ब्रफ भागिने हुआ है कि इसको तॉर्क जादा कमपर ने दिया हूआ इसमें एक लिखा था इसमें नाइंटीन बीच इसमें अगर मैंने देखा हूं तो यहां पर लिखा है एट पॉंट्ट सीट पीएस नौट बिच तो यहां पर बिच पी क्यों ने दिया विल इसका रिजन है विच्पी और पीएस अलग चीज होता है उसको विख अलग किया जाए सकता है तो लेकि आपको अगर नॉर्मल हम बैंच बात करते हैं और किसी किसी के समें हां और यह था पोटार की पावर अब्वह एक अलग दो भी करना था है तब चले बात करते हैं पर बात करते हैं बेस्क्राइब क्या होता है आपकी बाइक के जुब प्रायंग है उसमें जितना पावर प्रोडीयूस कर रहा बोटाएब ब्रेक होर्स पावर अब बेश्वी करते हैं कंपने बेश्वी कैलकुलोटिक ऐसे किया है आपके बाइक का इंजिन है इसके साथ ना कनेक्ट है आपका विल ना कनेक्ट है चैसीज नौर्माल एक हुआ इंजिन होता है उसको उसके क्यांक में जितना पावार प्रडियूस कर रहा है बाइक सबसे एक rpm वह होता है बीउटी तो अगर इंजिन को ऐसे तो नहीं चाड़ा जा सकता ना उसको नहीं सकते तेंक लगाना पड़ेगा चैसी करनेक्ट करना पड़ेगा और तो यह तो जो एक्टुएल पावर और भोता है हॉर्स पावर ठीक है जो घोड़ा तकी जिसको कहता है तो लिए पी से एक्ष फार्ट थोड़ा दो एक भी होर्ट काम होता है तो इसमें लिखाए 90 पावार आपको मानना पढ़ेगा उसमें एक एपे दो कम कर देजिए वह उसका मिलने आपको एक्षियल पावर एक्षियल फुल चॉटल पे आपके विल पे वह था एक्षियल पावर तो बीच पी किसको आए और होर्स पाउर किसको आजाता है मैंने आपको समझा देगा अब इसमें एक चीज आता है पीएस पीएस क्या होता है इसकली सेंटीमिटर या फिर मिलिमिटर आपने सुना होगा फिरमोमेटर तो माप सब्सक्राइस सब्सक्राइड हें और सब्सक्राइब यहां पर दिया है PS, तो PS को अगर मैं BHP रहो इससे ने लिखा है 8.6 PS की पावार दर प्लाटेन वांटे, उसको आपको मुल्टिपाइए करना पड़ेगा 0.9864, इससे आपको क्याइए करना पड़ेगा, इससे आपको क्याइए करना पड़ेगा, जो का PS होता है, चैनल को जरूर सबसक्राइब कर लीजे क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग नोलेज, आपको इस चनल में मिल जाएगा हमेशा और मेरा एक वेबसाइट है www.theindianoxof.com वहाँ पर विजिट के लिए ब्लोग डालता हूं ठीक है रिटन में तो आपको वहाँ पर भी तरह तरह का चीज़े मिल जाएगा तो मैं बिदार रहता हूं एक नए वीडियो में मिलते हैं तब